हेलो गाइस, नमस्कार सभी को। मैं योगेश एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube platform Teachers Spotlight by JRF Adda पे। तो आप लोगों की डिमांड के अकॉर्डिंग जो आज से एक नई सीरीज़ की जो है अपन लोग शुरुआत करने वाले हैं। 10 मिनट का शो होने वाला है, मात्र 10 मिनट से ज़्यादा कोशिश करूंगा नहीं लूँ आप लोगों का। और current affairs सुबह सुबह जो है आपको मिलने वाला है। सर कौन सा current affairs इतना सारा होता है भाई? टीचिंग एग्जाम में जो आने वाले हैं आपके, सर इन शॉर्ट अगर मैं बात करूं आपके जो एजुकेशन से रिलेटेड हमारे जो current affairs हैं उन्हीं के बारे में करेंगे हम चर्चा। कौन कौन से नए अपडेशन हुए हैं, आपकी एनसीईआरटी में क्या बदलाव हुआ है, आपके जो यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर हैं उन्होंने कौन कौन से नए डिसीजन लिए हैं, जो भी आपके एजुकेशन से रिलेटेड हमारे current affairs हैं उसकी जो सीरीज़ है आज से कर दिए स्टार्ट। तो चैनल पे सर फर्स्ट टाइम विजिट किया है आपने तो टीचर्स स्पॉटलाइट नाम का अपना चैनल है, जाना है, सब्सक्राइब करना है पूरा का पूरा। सर EMRS का फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको पूरा कंटेंट जनरल पेपर का यहाँ पे प्रोवाइड करवाया जा रहा है, चाहे आपका जीए है, चाहे आपका आईसीटी है, टीचिंग एप्टीट्यूड है, जनरल अवेयरनेस है, साथ में current affairs education related provide करा दिए। NEP में आपके लिए करवा रहा हूँ, मैथ्स की क्लासेस, रीजनिंग की क्लासेस, सारा का सारा आपका चल रहा है। तो दिक्कत वाली परेशानी वाली बात नहीं है। साथ में EMRS के अलावा सीटेट भी अपन टारगेट करते हैं और जो भी आपके टीजीटी पीजीटी एग्जाम है पूरा का पूरा अपन अपना जो कंटेंट है आपके अपने इस चैनल पे है। तो फर्स्ट टाइम अगर आपने विजिट किया है तो सर लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना है। टाइम ज़्यादा नहीं लूंगा, सीधे मुद्दे पे आते हैं जो आज का अपना टॉपिक है कि सर 10 मिनट शो अपना चलने वाला है कहीं का सर, कि जो हमारे क्या है sir education educational current affairs का, जो शिक्षा विभाग से या बोले तो सर शिक्षा से रिलेटेड जो हमारे current affairs हैं उनकी करने वाले हैं आज से अपन बात। तो लेके चलता हूं सबसे पहले आपको कि सर इंडिया या फिर भारत, इंडिया या फिर भारत, तो सर क्या हुआ था कि <clears throat> कुछ दिनों पहले ही जो एनसीईआरटी जो है हमारी, उन्होंने बोला, उन्होंने रिकमेंड किया एक्चुअली, या जो हायर अथॉरिटी, एनसीईआरटी बोलना गलत होगा कि सर जो हायर अथॉरिटी थी उन्होंने रिकमेंडेशन किया कि सर जो प्राइमरी लेवल से हायर सेकेंडरी लेवल तक सर जो एनसीईआरटी की बुक्स हैं, जो स्पेशली सोशल साइंस की बुक्स हैं, उसमें से इंडिया शब्द हटा के क्या कर दिया जाए, भारत कर दिया जाए। तो उसी के बारे में बात करने वाले हैं सबसे पहले। तो high level committee recommends replacing India with Bharat in school text book. जो भी आपके स्कूल टेक्स्ट बुक है उसमें से क्या कर दिया जाए सर, इंडिया की जगह भारत कर दिया जाए। तो sir recently a high level committee establish by the NCERT. Sir आपको यहां से एनसीईआरटी का फुल फॉर्म भी पता चल गया, that is National Council of Education Educational Research and Training, NCERT, ठीक है जी। To revise the social sciences curriculum for the school has uh, recommended replacing the name India with Bharat in school textbook, ठीक है जी, है ना। तो सोशल साइंस की जो किताबें हैं उनमें से इंडिया के स्थान पर क्या कर दिया जाए, भारत कर दिया जाए। ऑल्दो कंट्रोवर्सी भरी हुई बहुत ज़्यादा हुई थी, आप सभी को पता है, जब जी ट्वेंटी का हमारा, हमारे भारत में सम्मेलन हुआ था, जी ट्वेंटी समिट जब हुई थी, तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने इंडिया की जगह भारत लिख दिया था, आप सभी ने उसको देखा भी होगा। ठीक है जी, तो उसी के बाद से ये पूरा का पूरा चीज़ें शुरू हुई। So this suggestion has sparked controversy and raised concern among the opposition politician. However, अगर बात करें तो एनसीईआरटी ने अभी you know clarify कर दिया है कि अभी ऐसा कुछ अप्रूव्ड नहीं हुआ है, बट ओनली रिकमेंड किया गया है, that is not approved. ठीक है, ये बात आपको रखनी है सर ध्यान में। तो एक छोटी सी चीज थी जो आपको बताना चाह रहा था। यहाँ से सर एनसीईआरटी का फुल फॉर्म अपन को रखना है ध्यान में। नेक्स्ट बात करें सर अपना Chandrayaan programme, that is very important कि सर जो हमारे यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर हैं मिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी, तो उन्होंने सर लॉन्च किया है एक वेब पोर्टल, उसका सर क्या नाम है, <clears throat> अपना चंद्रयान प्रोग्राम सर जो लॉन्च किया गया 17 अक्टूबर 2023 को। सर कब लॉन्च किया गया? 17 अक्टूबर 2023 को। क्या बोला गया है सर इसके बारे में कि sir Union Education Minister introduce the Apna Chandrayaan programme on 17 October. This initiative initiative aims engage and educate school student about the Chandrayaan mission. कि सर इस जो चंद्रयान अपना चंद्रयान प्रोग्राम है इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, उद्देश्य क्या है, जो भी आपके स्कूल के स्टूडेंट्स हैं उनको सर चंद्रयान मिशन के बारे में डेडिकेटेड होके क्या करना सर पूरी तरह से बताना। तो उसके लिए सर क्या बोला गया है, एक आपका वेब पोर्टल खोल दिया गया है, that is अपना चंद्रयान प्रोग्राम। क्या है सर थोड़ा सा और डिटेल में जानते हैं इस अपना चंद्रयान प्रोग्राम के बारे में है क्या कि this program offers a wide range of educational materials including interactive elements like colouring books, online quizzes है आपके, पजल्स यहाँ पे आपके ऐड कर दिए गए हैं। Sir all these material have been thoroughly thoughtfully created by the NCERT. किसने क्रिएट किया है सर? एनसीईआरटी ने क्रिएट किया है, बनाया है। चंद्रयान थ्री के आपको यहाँ पे मॉड्यूल्स हैं, जो चंद्रयान थ्री का जो भी सारे के सारे डिफरेंट मॉड्यूल्स हैं उन पे फोकस रखता है। एंड uh, चाहे आपका आपके जो मून मिशन था उसके वेरियस बहुत सारे एक्सपेक्ट की बात करता है एंड साइंटिफिक, टेक्नोलॉजिकल और जो सोशल डायमेंशन से उनको बताता है। मतलब कुल मिला के मैं बात करूं कि सर जो अपना चंद्रयान प्रोग्राम है जो स्कूली छात्रों के लिए, स्कूल स्टूडेंट्स के लिए एक वेब पोर्टल बनाया गया है सो that पूरी तरह चंद्रयान मिशन के बारे में उनको जानकारी मिल जाए। अभी अपडेट you know बिल्कुल ताज़ा ताज़ा, that is current affair. ठीक है, सर क्यों किया गया है? सो that उनकी जो जानने की बच्चों की इच्छा है, है ना, सभी को पता है कि सर इतने एक्साइटेड होते हैं बच्चे हर चीज़ जानने का, आ, you know, और हमारा जो पढ़ाने का तरीका है, मैंने आपको क-, जब NEP में आपको पढ़ा रहा था मैंने आपको बोला भी था कि अभी सर क्या हो गया है ना, पहले था कि सर टीचर के अकॉर्डिंग अपन पढ़ाते थे, but now scenario has been changed. अब क्या है सर, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन जो है हमें प्रोवाइड करवानी है बच्चों को, बच्चों के तरीकों से। तो सेम एज इट इज उसी के बारे में है कि sir scientific curiosity, encourage problem solving skill और inspire activities among the school students, इसका ये एम या बोले तो गोल या फिर उद्देश्य रखा गया है। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट बात करें, सेम सर धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, उन्होंने करा इसको लॉन्च अपना चंद्रयान प्रोग्राम 17 अक्टूबर को। ठीक है जी, चलो सर नेक्स्ट है performance assessment review and analysis of knowledge for, uh, holistic development. Sir that is PARAKH, very important. Sir यहाँ पे आपका क्या पूछा जा सकता है, फर्स्ट ऑफ ऑल तो full form sir, P for performance, A for assessment, R for review, A for analysis, K for knowledge and H for holistic development. PARAKH का इसको नाम दिया गया है सर। परख मतलब जांचना, टेस्ट, सिंपल सा, ठीक है। तो सर क्या बोला गया है, the government of India recently launch PARAKH to access the performance of the secondary and the higher education. जो सेकेंडरी और हायर एजुकेशन के बेस पे सर आपका जो भी उनको उनकी जो परफॉर्मेंस है उसको एक्सेस करने के लिए बनाया गया है, लॉन्च किया गया है। एंड डिफरेंट अलग-अलग जो स्टेट्स हैं सर उसके लिए काम कर रहे हैं, अलग-अलग प्रोसीजर्स हैं जो स्टूडेंट्स का जो परफॉर्मेंस है उसको इवैल्यूएट करने के लिए सर आपका एक प्रोग्राम that is परख बनाया गया। आपको यहाँ से ध्यान रखना है कि सर क्या, क्या उद्देश्य है, क्या एम है इसका, साथ में इसका फुल फॉर्म। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट अपन बात करें sir NCF, national curriculum framework. Sir क्या है इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताना चाहूंगा कि sir national curriculum framework, framework है क्या, कि sir it is in India, it is a comprehensive guideline that serves as a blueprint of the school education. कि सर जो स्कूल एजुकेशन का ब्लूप्रिंट प्रोवाइड कराता है। गाइस एक NEP अलग है और एक N C, uh, NCF आपका अलग है, that is both the things are different. ठीक है, NCF सर आपका करिकुलम प्रोवाइड कराता है जैसे ब्लूप्रिंट, जैसे हमारे एग्जाम से पहले हमें ब्लूप्रिंट मिलता है कि सर, अ, सेक्शन ए में कितने नंबर आए, है ना। अपन जब ब्लूप्रिंट बनाते हैं एज अ टीचर बच्चों के लिए, और हम भी कभी पढ़ते हैं तो हम भी ब्लूप्रिंट पे देख बार देखते हैं कि कितने मार्क्स का कितना क्या क्वेश्चन होगा। So this is the thing only, this is the thing only कि सर क्या है कि sir that it is the blueprint for the school education. This the NCF is periodically updated the reflect changing student and societal needs. Time to time क्या होता रहता है सर, अपडेट होता रहता है according to the demand of the student, according to the education, ठीक है, जो अभी करंट में चाहिए उसके अकॉर्डिंग और सोसाइटल की नीड्स के according. So the new draft NCF propose significant change to the school day and academic years.
जो भी एकेडमिक ईयर होता है उसके अकॉर्डिंग क्या सम टाइम टाइम पे चेंज कर दिया जाता है। एंड द लास्ट आज का जो हमारा होने वाला है कि sir NCERT attains deemed university status. Sir जो एनसीईआरटी है उसको डीम्ड यूनिवर्सिटी का जो है स्टेटस मान्यता प्राप्त हो गई है। कि सर क्या हुआ है, सर क्या हुआ है कि that NCERT National Council for Educational Research and Training achieve the esteem status of deemed university, जो किसने अनाउंस किया है sir? Union education minister mister Dharmendra Pradhan ji. ठीक है, कब किया था सर? एनसीईआरटी का जो सिक्सटी थर्ड तिरसठवां जो फाउंडेशन डेट था उस दिन। क्या क्या की पॉइंट्स अपन को ध्यान में रखने हैं कि सर इंटीग्रेशन हुआ था बाल भवन और बाल वाटिका, उन्होंने that union minister advocated the amalgamation of Bal Bhavan and Bal Vikas with NT NCERT, NCERT के साथ मिला दिया है बाल भवन और बाल विकास को। सर जिसका जो एम है क्या होने वाला है, बच्चों को कॉम्प्रिहेंसिव एजुकेशन प्रोवाइड करवाना, साथ में for fostering their holistic development, उनका पूरा का पूरा सही तरीके से विकास हो, इस पर जोर दिया गया है। सर जो एनसीईआरटी था सर कब एस्टेब्लिश हुआ? 1961 को। यहाँ से अपना NCERT establish in 1961 under the Society Act, plays a pivotal role in advising and assisting the government in matters of related to school education. जो स्कूल एजुकेशन से रिलेटेड जो भी आपके मैटर्स हैं उसमें असिस्ट करता है, हेल्प करता है किसकी सर, एडवाइस करता है किसको कर सर, गवर्नमेंट को। तो गाइज आई होप आपको आज का ये शो समझ में आया होगा, मज़ा आया होगा। कुछ स्किप अगर हो जाता है तो रिवाइंड करके आप लोग बिल्कुल देख सकते हैं। एंड uh, बिल्कुल डेली बेसिस पे अपन अपना ये जो है टेन मिनट्स का सर जो शो है हमारा बिल्कुल लाते रहेंगे। तो सर सबसे पहले क्या करना है, अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो सर कमेंट करना है। एंड फर्स्ट टाइम अगर आपने विजिट किया तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करे बिना नहीं जाना है। मिलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में, तब तक के लिए धन्यवाद।